हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे हैं non finite verb, जिसमें आज हमारा टॉपिक है Participle और participle, present participle, past participle और perfect participle सब पर डिस्कस करेंगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर ये टॉपिक बहुत कठिन है, non finite verb के नाम से ही डरते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। कारण क्या है कि आपने कभी Concept समझने का प्रयास ही नहीं किया। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, आखिरी तक देखिए। मैं गारंटी देता हूं 101% आप सीखोगे, ना किसी किताब की ना किसी कोचिंग की आपको जरूरत पड़ेगी। Participle क्या होते हैं? जिसमें Verb और एडजेक्टिव के गुण पाए जाते हैं, इसे हम वर्बल एडजेक्टिव भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें Verb और एडजेक्टिव दोनों के गुण पाए जाते हैं, इसलिए। अब Participle तीन प्रकार के होते हैं, एक है present participle, दूसरा है past participle और तीसरा है perfect participle. Present participle क्या होता है? Verb प्लस आईएनजी, जैसे रीडिंग। Past participle क्या होता है? Verb के साथ डी, ई डी या टी, कहने का मतलब Verb की थर्ड फॉर्म, जिस जैसे टॉक, बर्न। Perfect participle क्या है? Having प्लस Past Participle, यानी हैविंग प्लस Verb की थर्ड फॉर्म, जैसे हैविंग, टाइप। बस अब आराम से बैठ जाइए, वीडियो को पूरा देख लीजिए। यही हमारा Concept है, बहुत इंटरेस्टिंग Concept है। Present participle का लेते हैं सबसे पहले। इसका यूज देखिए एक्टिव फॉर्म में Verb प्लस आईएनजी के रूप में होता है, जैसे लुकिंग, और पैसिव फॉर्म में Being प्लस Verb की थर्ड फॉर्म, जैसे Being लुक्ड। पहला यूज present participle का कंटिन्यूअस टेंस में, जितने भी कंटिन्यूअस टेंस है उसमें हम present participle का ही यूज करते हैं Verb प्लस आईएनजी फॉर्म में। जैसे रवि इज रीडिंग, रवि पढ़ रहा है। देखिए Present कंटिन्यूअस का है, बिल्कुल मैंने यही लिखा कि कंटिन्यूअस फॉर्म में हम present participle का यूज करते हैं। ये रीडिंग, रवि वाज रीडिंग, रवि पढ़ रहा था, ये हमारा Past कंटिन्यूअस का है। Ravi will be reading, Ravi पढ़ रहा होगा, ये फ्यूचर कंटिन्यूअस का है। तो present participle का पहला यूज क्या हुआ? कंटिन्यूअस फॉर्म में टेंस, जितने भी टेंस कंटिन्यूअस फॉर्म में उनमें इनका यूज करना। दूसरा क्या है? Present participle का यूज एडजेक्टिव के रूप में। क्लियर है? तो एडजेक्टिव क्या करता है? किसी नाउन की विशेषता बताता है। तो यहां भी यदि Verb प्लस आईएनजी फॉर्म में कोई नाउन की विशेषता बता रहा है तो वो क्या होगा? Present participle. देखिए कैसे, Ravi saw a running lion, Ravi ने एक दौड़ता हुआ शेर देखा। सिंपल सेंटेंस कैसे होता? रवि साए लॉयन, रवि ने एक शेर देखा, लेकिन शेर कैसा देखा उसने? दौड़ता हुआ। तो लॉयन क्या एक नाउन है, उसकी विशेषता कौन बता रहा है? रनिंग, यानी दौड़ता हुआ। तो ये Verb की आईएनजी फॉर्म में है, तो ये क्या है? विशेषता बता रहा है, यानी कि present participle है जो कि एक एडजेक्टिव है। क्लियर है?
That was a boring movie, वह एक उबाऊ पिक्चर थी। तो मूवी यहाँ नाउन है, कैसी मूवी थी? बोरिंग। तो बोरिंग यहाँ पे क्या है, एक Present Participle है जो कि एडजेक्टिव के रूप में कार्य कर रहा है, क्योंकि इस नाउन की विशेषता बता रहा है कि मूवी कैसी थी, बोरिंग थी। नेक्स्ट, Present Participle का यूज हम पैसिव फॉर्म में भी करते हैं, Present और Past टेंस में, जहां Being प्लस Verb की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। तो यूज नंबर थ्री क्या हुआ इसका, पैसिव वॉइस के रूप में, जैसे a boy is being taught, लड़का पढ़ाया जा रहा है। तो यहाँ पे Being है ना, ये क्या है, Verb प्लस ing, जो कि एक Present Participle है और इसका यूज किसमें हो रहा है, पैसिव वॉइस के रूप में किया जा रहा है कि लड़का पढ़ाया जा रहा है। तो ये हमारा किसमें है, Present कंटिन्यूअस में पैसिव फॉर्म है। तो is am are being plus verb की थर्ड फॉर्म हम यूज करते हैं। तो a boy is being taught, वैसे लड़का पढ़ाया जा रहा था। यदि हम देखें इसको Past कंटिन्यूअस में, a boy was being taught, लड़का पढ़ाया जा रहा था। फोर्थ इसका यूज है जब एक ही व्यक्ति दो कार्य एक साथ करता है। देखिए इस Concept को समझिए, जब व्यक्ति एक ही है, कार्य दो है, लेकिन दोनों एक साथ हो रहे हैं। जैसे Ravi was reading a book, Ravi एक किताब पढ़ रहा था, और Ravi was sitting on the chair, Ravi कुर्सी पर बैठा था। व्यक्ति एक ही है, रवि किताब भी पढ़ रहा है, कुर्सी पर भी बैठा है। ऐसी स्थिति में इस तरह के दो सेंटेंस होते हैं तो हम Present Participle का यूज करते हैं। तो आप एक Verb को आप किसमें बदलोगे, Present Participle में। जैसे सिटिंग ऑन द चेयर, और सेंटेंस की शुरुआत भी आप इसी से करोगे, क्लियर है। तो sitting on the chair Ravi was reading a book, कुर्सी पर बैठकर रवि एक किताब पढ़ रहा था। तो देखिए व्यक्ति एक ही है, रवि कुर्सी पर भी बैठा था और उसी समय किताब भी पढ़ रहा था। तो एक व्यक्ति एक साथ दो कार्य जब करता है तो आप Present Participle से सेंटेंस को शुरू करें, क्लियर है। नेक्स्ट यूज नंबर फाइव, जब एक ही व्यक्ति दो कार्य करता है, इसको भी ध्यान से देखिए, व्यक्ति एक ही है, कार्य दो है, परंतु दूसरा कार्य पहले के जस्ट तुरंत बाद होता है, तो जो पहले कार्य हुआ उसके लिए हम Present Participle का यूज करेंगे। देखिए कैसे, रवि साय लॉयन, रवि ने एक शेर देखा और रवि रैन अवे, रवि भाग गया। पहला कार्य क्या था, पहले रवि भागेगा या शेर देखेगा? पहले शेर देखेगा। पहले उसने शेर देखा, शेर को देख के वो भाग गया। पहले के जस्ट बाद दूसरा कार्य हुआ, जैसे ही शेर देखा वो भाग गया। क्लियर है, Concept हमारा ये समझ में आ रहा है। तो पहला कार्य क्या हुआ, शेर देखना। इसको आप Present Participle में बना दीजिए। Verb क्या है, सा सेकंड फॉर्म में है, तो इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है सी, तो आप सीइंग से शुरू कर दोगे। तो seeing a lion Ravi ran away, दूसरा सेंटेंस वैसे वैसे उतर जाएगा कि शेर को देखकर रवि भाग गया। व्यक्ति एक ही है, कार्य दो हो रहा है, लेकिन दूसरा कार्य पहले के जस्ट बाद हो रहा है, तब भी हम Present Participle का यूज करेंगे।
नेक्स्ट सिक्स नंबर देखिए, यदि एक सेंटेंस में इज, आर, एम या वाज वर जैसी वर्ब का यूज हुआ हो तो इनकी जगह हम Present Participle से सेंटेंस को बनाएंगे, लेकिन यहाँ यूज हम Being का करेंगे, is, am, are, was, were की जगह, ये ध्यान रखिएगा। तो ही इज इंटेलिजेंट, वह बुद्धिमान है, यहाँ इज आया एक सेंटेंस में, और he can solve this question, वह ये प्रश्न हल कर सकता है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर है, Being का यूज करके बना दीजिए। तो being intelligent he can solve this question, बुद्धिमान होने के कारण वह ये प्रश्न हल कर सकता है। अगला यूज है यूज नंबर सेवन। देखिए इसका देखिए क्या है, एज, सिंस, बिकॉज से शुरू होने वाली सबऑर्डिनेट क्लॉज की जगह हम Present Participle का यूज करते हैं। देखिए कैसे, as he is poor he can't buy a car, क्योंकि वह गरीब है इसलिए वह कार नहीं खरीद सकता। एज से शुरू हुआ है हमारा ये सेंटेंस, तो एज हमारा यहाँ कंजक्शन हुआ और इससे शुरू होने वाला ये जो पार्ट है ये सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गया हमारा। क्लियर है। अब चूंकि ये is, am, are, was, were से शुरू हुआ, मैंने अभी पहले थोड़ी देर पहले बताया, तो आप यहाँ Being का यूज करोगे इस सेंस में, तो बना दीजिए being poor he can't buy a car, गरीब होने के कारण या गरीब होने के नाते वह कार नहीं खरीद सकता है। अब देखिए यहाँ पे एज या since he walks very fast he can reach his house in ten minutes, क्योंकि वह तेज चलता है इसलिए वह दस मिनट में अपने घर पहुंच सकता है। एज सिंस से शुरू हुआ है इस सबऑर्डिनेट क्लॉज से, तो आप Present Participle का यूज करोगे, लेकिन वर्ब यहाँ है क्या है, वॉक यानी चलना, इसको कन्वर्ट कर दीजिए Present Participle में। Walking very fast he can reach his house in ten minutes. अब यहाँ पे देखिए यहाँ इज था इसलिए हमने इसको Being बनाया, इससे पहले मैंने रूल नंबर सिक्स बताया उसके अकॉर्डिंग, लेकिन यहाँ पे वर्ब है तो आप उसी को आईएनजी फॉर्म में बनाओगे। क्लियर। नेक्स्ट आता है Past Participle. Past Participle का पहला यूज है, Past Participle का मतलब क्या होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसका पहला यूज है परफेक्ट टेंस में, जितने भी परफेक्ट टेंस है उनमें हम Past Participle यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। जैसे Ravi has finish his homework, Ravi ने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया है। हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये हमारा Present परफेक्ट का है। यहाँ भी हमने फिनिश यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म के रूप में Past Participle का यूज किया। नेक्स्ट इसी सेंटेंस को हम देखें पास्ट परफेक्ट में, Ravi had finish his homework, तो हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो रवि ने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया था।
इसी को हम फ्यूचर में देखें, Ravi will have finish his homework. तो फ्यूचर में हम विल हैव या सेल हैव का यूज करते हैं, रवि के साथ विल हैव का यूज होगा और वो आपकी थर्ड फॉर्म जो कि क्या है, Past Participle है। तो रवि अपना गृह कार्य पूरा कर चुकेगा। अब जब भी आपको कहीं पे वर्ब की थर्ड फॉर्म दिखे तो आप उसे Past Participle बोलिए। देखिए ग्रामर का तो बोलने का तरीका यही, हम तो Direct सीधे थर्ड फॉर्म सेकंड फॉर्म बोल देते हैं, लेकिन Past Participle का मतलब क्या होता है, वर्ब की third form. Next past participle का दूसरा यूज है एडजेक्टिव के रूप में। कैसे? He is a retired teacher, वह एक सेवानिवृत्त शिक्षक है, यानी वह नौकरी उसकी पूरी हो चुकी, कहने का मतलब। तो अगर ये सिंपल सेंटेंस होता आप कैसे लिखते, ही इज ए टीचर, वह एक अध्यापक है। लेकिन ये जो टीचर है ना, एक नाउन है और इसकी विशेषता बता रहा है कौन, ये रिटायर्ड, की टीचर कैसा है, रिटायर्ड है, सेवानिवृत्त है, और ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है जो विशेषता बता रही इस नाउन की, इसलिए ये एडजेक्टिव के रूप में कार्य कर रहा है। कौन है, Past Participle है। This is a fried fish, ये एक तली हुई मछली है। तो दिस इज ए फिश, ये एक मछली है, लेकिन मछली कैसी है, मछली नाउन है, उसकी विशेषता बता रहा है कैसी है, तली हुई है, जो कि वर्ब की थर्ड फॉर्म है। तो क्या है, Past Participle, जो एक एडजेक्टिव है। नेक्स्ट Past Participle का यूज पैसिव वॉइस में भी हम करते हैं, जैसे a letter was written by me, एक पत्र मेरे द्वारा लिखा गया। तो यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म देखिए, पैसिव में तो वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज आती है, तो वहां भी इसका यूज किया जाता है। A boy has been taught, लड़का पढ़ाया जा चुका है। नेक्स्ट आ जाइए अब Perfect Participle. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग है, मजा भी आएगा, आसानी से समझा दूंगा। दो फॉर्मेट में यूज होता है, एक तो हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और वर्ब की थर्ड फॉर्म मतलब Past Participle, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये तो इसका एक्टिव फॉर्म है। पैसिव में Having been प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये इसका पैसिव फॉर्म है। देखिए पहला यूज क्या है, जब एक ही व्यक्ति दो कार्य करे, व्यक्ति एक है कार्य दो है, और दूसरा कार्य पहले के बाद हो और दोनों कार्यों के बीच में गैप हो, मतलब कोई जल्दबाजी नहीं हो, तो पहले समाप्त हुए कार्य को आप Perfect Participle से शुरू करोगे। परफेक्ट यानी हैविंग प्लस Past Participle, यानी हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखिए ही रोट ए लेटर, उसने एक पत्र लिखा, पहला कार्य। ही पोस्टेड इट, और उसने पोस्ट किया। तो पहला कार्य तो पत्र लिखेगा, उसके बाद ही तो पोस्ट करेगा वो। तो जो पहला कार्य हुआ ये और दूसरा ये, और दोनों के बीच में गैप भी होना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि पत्र लिखते उसके घर में कोई पोस्ट ऑफिस है, कहीं गया होगा डालने के लिए, तो फिर वो जो है कार्य हुआ, यानी उसमें थोड़ा गैप हो गया। तो आप क्या करोगे, जो कार्य पहले हुआ उसको आप Perfect Participle शुरू करोगे। तो पहले कार्य क्या हुआ, पत्र लिखने का, इसकी वर्ब क्या है, रॉट यानी राइट, इसकी थर्ड फॉर्म आप रिटर्न करोगे, उसके पहले having, having written a letter, फिर अगला सेंटेंस ही पोस्टेड इट, एक पत्र लिखकर उसने डाक से भेज दिया।
यहाँ एक चीज नोट कीजिएगा, ऐसा ही सेंटेंस हमने Present Participle में बनाया था, लेकिन वहां क्या था, जब एक ही व्यक्ति दो कार्य करे और दूसरा कार्य पहले के तुरंत बाद हो, वहां कोई गैप नहीं हो, तब आप Present Participle का यूज करोगे। लेकिन यदि दोनों के बीच में आपको लगे कि गैप है तो फिर आप यहाँ पे Perfect Participle का यूज करोगे। Having played a match I went to school, match खेलकर मैं स्कूल गया, तो यहाँ हमने Perfect Participle का यूज किया। लेकिन यदि इनके बीच में गैप नहीं था, तुरंत हुआ, तो आप यहाँ पे Present Participle का भी यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है, जब दो व्यक्ति दो कार्य करे, इस पे ध्यान दीजिए, इससे पहले व्यक्ति एक ही था और कार्य दो था, तो यहाँ दो व्यक्ति का मतलब दो सब्जेक्ट हो और दो कार्य करे, तो जो दूसरा कार्य है पहले के बाद होगा, तो पहले समाप्त कार्य को हम सब्जेक्ट प्लस Perfect Participle से शुरू करेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पे व्यक्ति का मतलब सब्जेक्ट से है, दो सब्जेक्ट और दो कार्य हो रहा है। क्लियर? जो कार्य पहले होगा उसके लिए हम सब्जेक्ट प्लस Perfect Participle का यूज करेंगे। कैसे? द सन रोज यानी सूर्य उगा, द फॉग डिसअपियर्ड और कोहरा गायब हो गया। पहला कार्य क्या हुआ? सूर्य का उगना, उसकी किरणों से कोहरा जो है गायब हो गया। यहाँ पे व्यक्ति दो मतलब सब्जेक्ट दो, एक सन है दूसरा फॉग है, तो हम पहले वाला जो है इसको सब्जेक्ट प्लस Perfect Participle बना देंगे। बनाइए द सन, फिर हैविंग का यूज करोगे और Verb की थर्ड फॉर्म, तो यहाँ पे रोज यानी राइज रोज राइजन, तो राइजन, फिर नेक्स्ट पार्ट उतार दोगे द फॉग डिसअपियर्ड, सूर्य उगने पर कोहरा गायब हो गया। देखिए कितना सिंपल है। अब हम Perfect Participle का पैसिव वॉइस फॉर्मेट देखते हैं, जहां पे हमें यूज करना है Having been प्लस Verb की थर्ड फॉर्म। देखिए यहाँ पे क्या था, जैसे द जॉब वाज कंप्लीटेड यानी कि कार्य पूरा हो गया, ही वेंट ऑन लीव वह अवकाश पर चला गया। तो ये जो सेंटेंस है ना हमारा पैसिव में, क्योंकि कार्य पूरा हो गया तो हम कर नहीं रहे, कार्य पूरा हो गया, कहने का मतलब ये है। तो आप कैसे बनाओगे, पहला कार्य यही था हमारा द जॉब Having been और यहाँ कंप्लीटेड वो आपकी third form, he went on leave यानी कार्य पूरा होने पर वह छुट्टी पर चला गया। इस तरह आप पैसिव वॉइस में Perfect Participle के रूप में Having been प्लस Verb की थर्ड फॉर्म का यूज करोगे। चलो एक और ले लें, पराजित होने के बाद वह भाग गया, तो having been defeated he ran away यानी वह पराजित हुआ और भाग गया। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पैसिव वॉइस का सेंटेंस था, तो कॉन्सेप्ट आपका बहुत क्लियर और आसान हो गया। यदि आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और यदि आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA। धन्यवाद।